Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. Uh, in this video we do question number 4 of chapter number 14 construction and brain teaser. Brain teaser का क्वेश्चन नंबर 4 है। Draw a line A B equal to ten centimetre. देखो आपको क्या करना है, draw a line A B equal to ten centimetre. तो सबसे पहले तो मुझे टेन सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ करनी, सॉरी, तो यहाँ पर इन्होंने गलत लिखा हुआ है, ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट होना चाहिए, क्योंकि देखो जिसकी लेंथ दे देते हैं तो वो लाइन ना हो के वो क्या होता है, लाइन सेगमेंट होता है। ठीक है, तो यहाँ पर लाइन सेगमेंट आना चाहिए था, तो हम यहाँ ठीक कर लेंगे। Draw a line segment A B equal to ten centimetre. Line की कोई फिक्स लेंथ नहीं होती क्योंकि लाइन में दोनों तरफ एरो होते हैं, उसको कितना भी एक्सटेंड किया जा सकता है। तो अगर वो लेंथ आपकी फिक्स करके दे देते हैं, जैसे उन्होंने बोला टेन सेंटीमीटर, तो मीन्स वो लाइन सेगमेंट है। ठीक है, draw a line segment A B equal to ten centimetre. Mark a point X such that A X is equal to six centimetre. Draw a line through X perpendicular to A B using compasses and ruler. देखो आसान क्वेश्चन है बिल्कुल, ऐसा ही क्वेश्चन हमने पहले भी किया है। अब आपको देखो क्या करना है, पहले तो आपको टेन सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट लेना है। ठीक है, क्या लेना है, लाइन सेगमेंट। ये लाइन नहीं है, लाइन सेगमेंट है, क्योंकि उन्होंने लेंथ फिक्स कर दिया है। तो टेन सेंटीमीटर कैसे होता है, यहाँ ज़ीरो से स्टार्ट होंगे और कहाँ तक जाएंगे, टेन तक। ठीक है, यहाँ तक। तो यहाँ पर इसका नेम है ए बी। ठीक है, ये आपका ए बी है, कितना है ये, टेन सेंटीमीटर। ये राइट करना ज़रूरी है। अब इन्होंने बोला है mark a point X such that A X is equal to six centimetre. अब आपको देखो स्केल का ही यूज़ करना पड़ेगा, आपको स्केल का यूज़ करके इसके ऊपर एक पॉइंट लगाना है एक्स, ताकि आपका ए से एक्स तक कितना हो, सिक्स सेंटीमीटर। तो हम यहाँ से स्टार्टिंग से करेंगे ना, यहाँ स्टार्टिंग से सिक्स मेज़र कर लो। ठीक है, तो यहाँ से देखो ये बिल्कुल यहाँ पर, ये यहाँ से स्टार्ट है और सिक्स कहाँ पर आया है, यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर मैंने निशान लगा दिया, मीन्स ये पॉइंट। ठीक है, तो ये मेरा एक्स पॉइंट है। ठीक है, ये एक्स पॉइंट है यहाँ पर, और ए एक्स इन्होंने बोला है such that A X is equal to six centimetre. तो ए से लेकर एक्स तक कितना है ये, six centimetre. Draw a line through X. अब आपको क्या करना है, यहाँ से देखिए कि ये जो पॉइंट एक्स है इसमें से मुझे ड्रॉ करना है, ड्रॉ अ लाइन। अब मुझे इसमें से एक लाइन पास करनी है। मीन्स देखो मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, मीन्स जैसे ये पॉइंट एक्स है ना यहाँ से, ठीक है, जैसे वैसे पेंसिल की जगह मान लीजिए लाइन आ जाए। ठीक है, draw a line through X perpendicular to A B, कि यहाँ से आपको एक लाइन ऐसे ड्रॉ करनी है कि वो इस ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर हो। अब जहाँ पर भी वर्ड आ जाए परपेंडिकुलर, ठीक है, जहाँ पर भी परपेंडिकुलर आ जाए मीन्स वहाँ पर आपको कितने का एंगल बनाना है, नाइन्टी डिग्री का, यूजिंग कंपासेस एंड रूलर। ठीक है, अब प्रोटेक्टर का यूज़ नहीं करेंगे, कंपासेस का यूज़ होगा। ठीक है, तो बस आप क्या करोगे, पॉइंट एक्स के ऊपर नाइन्टी डिग्री का एंगल बना दो, है ना, बहुत ईजी है। ठीक है, यहाँ पॉइंट एक्स के ऊपर ठीक है, पॉइंट एक्स पर रखेंगे, ठीक है, यहाँ पर एक आर्क लगाएंगे इस तरीके से। आप सबको आता ही होगा 90 डिग्री का एंगल बनाना, ठीक है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो ये दोनों तरफ से कट हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर यहाँ से भी कट हो गया और यहाँ से भी, आप मतलब किसी साइड से भी आप 90 का एंगल स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये सी पॉइंट ले लेती हूँ मैं यहाँ पर, ये डी, ठीक है। अब आपको या तो आप सी से स्टार्ट कर लो या डी से, कहीं से भी हो जाएगा, ठीक है। सी पॉइंट पर रखो, पहली आर्क आपकी 60 डिग्री, ये जो पॉइंट आया है, ठीक है, इस पॉइंट पर रखो जहाँ पर आपकी दोनों आर्क कट हुई हैं, इसको मैं नेम दे देती हूँ ई, ठीक है। ई पॉइंट पर रखो, ई पॉइंट पर ऐसे रखेंगे और एक और आर्क ऐसे कट करेंगे, जो 120 वाली आर्क होती है, ये आपका आएगा एफ। अब मेरा इन दो पॉइंट का यूज़ होगा, ई और एफ, ठीक है। ई और एफ पॉइंट को यूज़ करेंगे, ई पॉइंट पर रखेंगे, एक आर्क ऊपर लगाएंगे, एफ पॉइंट पर रखेंगे, इस आर्क को कट कर देंगे, ठीक है। नया पॉइंट आ गया ई एफ, इसको मैं नेम दे रही हूँ जी, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, जी पॉइंट को, क्योंकि 90 डिग्री जब मिलता है तो आपको जी पॉइंट को और ये जो नीचे पॉइंट है एक्स, ठीक है, इनको मिलाना है और आगे बढ़ा देना है, ठीक है। यहाँ पर भी एरो लगाओ, यहाँ पर भी एरो, क्यों, ड्रॉ अ लाइन, लाइन में दोनों तरफ एरो आएंगे। Draw a line through X perpendicular to A B, means यहाँ पर 90 डिग्री है, 90 डिग्री होगा तो मीन्स ये परपेंडिकुलर आ जाएगा। Draw a line through M perpendicular to A B using compass centre, ये लाइन आई है, अब लाइन को आपको कोई नेम देना पड़ेगा, आप इसको एम कह दो, ठीक है। इन्होंने कोई नेम नहीं दिया था तो मैंने यहाँ एम लिख दिया। और आपको एक करेक्शन करनी है, करेक्शन क्या है, ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट, ठीक है। बुक में यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक है, लाइन सेगमेंट आना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 5 हो गया है। नेक्स्ट है question number 6, draw an angle P Q R of any measure. अब आपको क्या करना है, एक एंगल आपको बनाना है P Q R of any measure, मतलब उसकी मेजरमेंट कितनी भी हो सकती है, ठीक है। Now using compasses draw another angle X Y Z equal to angle P Q R. ये भी आपका, आपकी वर्क, आपकी बुक में ये क्वेश्चन पहले आ चुका है। आपकी बुक में जो आपकी वर्कशीट नंबर 2 है, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखो जो ये आपकी वर्कशीट नंबर 2 है, इसका जो क्वेश्चन नंबर 1 है, draw an angle of any measure and name it angle A using compasses and ruler, draw another angle equal to angle A. ये और ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, वहाँ पर एंगल ए बोला था, आपकी बार ए की जगह पी क्यू आर लिख दिया, तो इसमें कोई वो नहीं है, सेम क्वेश्चन है, बिल्कुल वही का वही है, ठीक है। तो हम यहाँ पर एंगल बनाएंगे, मुझे एक एंगल बनाना है, ठीक है, वो एक एंगल मैं यहाँ बनाऊँगी, उसी जैसा मुझे यहाँ बनाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक एंगल पहले बना देती हूँ यहाँ पर, एंगल बनाने के लिए मुझे दो रे चाहिए होती हैं, एक रे मैंने यहाँ लगाई है ऐसे। अब आपकी मर्जी है, आप ऐसे अंदाजे से इतना बनाओ, ऐसे बनाओ, ऐसे बनाओ, कितना भी एंगल बना सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ थोड़ा, अ, इस टाइप इतना सा ले लेती हूँ, ठीक है। आप कैसा भी बना लो, प्रोसेस एक ही होगी, ठीक है। यहाँ पर मैंने ये एंगल बना दिया। अब इन्होंने बोला है draw an angle P Q R of any measure. अब इसका नेम रखना है पी क्यू आर, ठीक है। यहाँ पर पॉइंट रखो, उसका नेम रखो पी, बीच वाले पॉइंट जो बी, ये बी बीच में आता है, ये यहाँ पर बनता है, ठीक है। ये क्यू और ये आर, ठीक है, बन चुका है। अब इतने ही मेजरमेंट का एंगल आपको मीन्स बिल्कुल मेजरमेंट उतनी ही होनी चाहिए, कम ज़्यादा ना हो। तो मुझे यहाँ पर बनाना है, तो उसके लिए एंगल बनाना है तो रे तो चाहिएगी मुझे, ठीक है। नेम मैं यही, नेम मेरे को नेम अभी draw another angle X Y Z, name change हो रहे हैं, ठीक है, एक्स वाई जेड। तो यहाँ पर बीच में पॉइंट आएगा वाई और यहाँ पर आएगा जेड। अभी एक्स जहाँ ये, ये वाली रे आएगी उसके ऊपर पॉइंट एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखो, अब ऐसा तो है नहीं कि मैं ऐसे करूँ कि इतना मेज़र हो रहा है मैं यहाँ पर ऐसे ड्रॉ कर दूँ तो कम ज़्यादा हो जाएगा। चाहे आप कितनी भी कोशिश करें ना, आपके एंगल की मेज़रमेंट कम या ज़्यादा हो जाएगी। तो वो आपको क्या करना है, कंपासेस का यूज़ होगा उसके लिए, ठीक है। तो आपको देखो क्या करना है, एक बार ओपन कर लो इसे, ठीक है, जितनी भी करनी है। पॉइंट क्यू पर रखेंगे और एक आर्क ऐसे लगाएंगे, ठीक है। अब उतनी ही ओपन है, मैंने कम ज़्यादा नहीं किया है, प-, अ, क-, करना भी नहीं है कम ज़्यादा। पॉइंट वाई पर रखेंगे और एक आर्क थोड़ी सी ज़्यादा लगा लेना, ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। जितनी मेज़रमेंट की ये आर्क थी, मेज़रमेंट उतना ही है, बस ये थोड़ी सी कम लगा रखी है, ये इससे थोड़ी ज़्यादा। इसका रीज़न है क्योंकि ये कट होगी, अगर आप इतनी सी ही लगाओगे तो वो आपके लिए कम रह जाएगी, ठीक है। अब देखो आपको क्या करना है, अब यहाँ पर मैं नेम रख रही हूँ इसको एक्स और इसको वाई, ठीक है। यहाँ पर इसको चाहो तो एक्स ही नेम दे दो, कोई दिक्कत नहीं है उससे, ठीक है। अब यहाँ आप एक्स से वाई तक का मेज़र करो, देखो अभी तो कम है, एक्स से वाई तक का मेज़र करना है, पॉइंट एक्स से पॉइंट वाई तक, ठीक है, हो गया, ठीक है। यहाँ पर मैं इतना मेज़र कर लेंगे एक्स से लेकर वाई तक, ठीक है। कम ज़्यादा हो तो आप अपने आप एडजस्ट करना। एक्स पर रखो, अब इस आर्क को कट करो, ठीक है। यहाँ पर कट कर दिया, ये आपका यहाँ भी वाई पॉइंट था तो मैं इसको यहाँ पर भी वाई ही लिख रही हूँ, ठीक है। अब आपको क्या कर, ओ सॉरी, नया नेम देना पड़ेगा क्योंकि ये एक्स भी नहीं लिख सकती मैं, इसको कुछ और ही लिखूँगी। इसको मैं लिखूँगी ए और इसको मैं लिखूँगी बी। ऐसा क्यों? क्योंकि एक्स वाई जेड तो पहले यूज़ हो चुके हैं, तो ये पॉइंट ए, ये वाला पॉइंट बी, ठीक है। अब मुझे को वाई को बी से मिलाना है, ठीक है, वाई को ऐसे बी से मिलाओ और आगे बढ़ा दो, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर आपका एंगल था X Y Z, X Y Z, तो यहाँ पर आपका पॉइंट आ जाएगा एक्स, ठीक है।
एक्स वाई जेड, ठीक है। तो यहाँ पर ये इस ये दोबारा से लिख देती हूँ ए, ठीक है। अब आप यहाँ देखो ये दोनों एंगल की मेज़रमेंट वैसे तो देखने में ही हमें लग रहा है कि दोनों ही एंगल बिल्कुल बराबर बने हुए हैं, ठीक है, लेकिन हम तो क्या करेंगे, हमें तो प्रूफ देना है, तो हम यहाँ आप इसको एक बार अपने प्रोटेक्टर से मेज़र करके देख लेना कितना है, ठीक है। तो यहाँ देखो ये मैंने इसको बिल्कुल सेट किया है, तो ये मेरा सेवेंटी और एट्टी के बीच में है, ठीक है। सेवेंटी और एट्टी के बीच में सेवेंटी फाइव बनता है, लेकिन उससे भी एक स्टिक पीछे है, मीन सेवेंटी फोर बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पर दिखा देती हूँ जूम करके, ठीक है। देखो सेवेंटी और एट्टी के बीच में बनता है, लेकिन ये वाली सेवेंटी फाइव होनी थी, उससे एक स्टिक पीछे है, मीन सेवेंटी फोर बना हुआ है। तो यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर भी सेवेंटी फोर ही आना चाहिए, ठीक है। जूम कर लो, यहाँ से देखो, हाँ जी देखो यहाँ से नीचे बिल्कुल सेट है, ये सेवेंटी एटी इसके बीच में यहाँ पर सेवेंटी फाइव होना था, लेकिन उससे एक पीछे के, मीन्स दोनों ही एंगल कितने मेजरमेंट के बने हुए हैं, सेवेंटी फोर डिग्री। यहाँ लिख के नहीं दिखाना है, ठीक है, सेवेंटी फोर नहीं लिखना है, वो बस हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए, हाँ कि हमें पता चल गया कि हाँ इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस वीडियो में आपको क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव करवाया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.